हुआ हालो दोस्ते गुर्मा आज मैंने करने हैं हम आप दीर के लिए नाइस स्टाइल कि इतने उन्में कितने बच्छों को दूट देना चाहिए इसके बारे में आना हम लोगे अप्राप दिया चाहिए यह आप देख सकते हैं किस और में कितना दूट जरूरी है हम लोगों को पता नहीं कि इतना दूट बच्छों को जाना चाहिए कि अगर मां से बच्छे की ज़ुद पूरी हो जाते हैं तो साल बार तक बच्छों को मां का दूट ही पिलाना चाहिए इस दौरान बच्छों को दूट आएगा दूट पूलाने की सलादी जाते हैं अक्सर बच्छों को लोग महाइस का दूट जाते हैं था इस दो साल भर से बच्छे को उपर का दूट देना चाहिए दिमांग के विकाद के लिए इस विक बच्छों को फैट से भरगू डाएट की जरूवत होती है जो दूटी होता mix इस तीन साल के बच्छों को दूट के साथ खाना भी खाने लगता है ऐसे में उन्हें दो तीन कब दूट पीना चाहिए इस 104 से आर साल तो बच्छें ऐसे बच्छों को कम से कम पांच का फूट रुजाना पीना चाहिए पांच कब भच्चे दूद्द पीते काहँ हैं जबकि हम वाकान के पांच कब दूद के लाएं उसके बाद नौ साल से बड़े बच्चों को अधिक बच्चे को तीन से पांच कब दूद्रोजाना चाहिए लेकिन ऐसे बच्चे जीने हाई कैरॉय की जमत होती है उन्हें दू कि अधिनर के तीन घंटे बाद ही दूद लें ताकि पेट की पूजी तरह खाली हो अगर आपको दूद नहीं पसता है तो इसे पीने के बाद एक इलैची खा लें दूद में चीनी ना डाले क्योंकि मीठा दूद कफ बनाता है अगर मीठी की जरूवत है तो सहथ उनक्का या काई विच्प करें गलती हैं और दूद पी लेते हैं अब बहुत साइड़क को दूद पीते भी नहीं तो खाना खाने के तीन से चार घंटा के बाद लोगों को दूद पीना चाहिए इस चिसका खिल करना है और दूद सादा ही पिए चीनी की डालने की दूबत नहीं क्यों तो आज के लिए यतना ही है और वीडियो पसंद परें तो शेयर करें और हाँ चैनल को सस्क्राइब जबूर करें थाइंक्यों